हेलो फ्रेंड्स, तो आज की मुवी में हम देखेंगे कि कैसे ओम की रिफ्लेक्शन जिन्दा हो गई है और वो उसे मैनिपुलेट करके दुनिया को फ्रीज करना चाहती है तो अगर आपने इसका पहला पाट अभी तक नहीं देखा तो दियोवे लिंक पर जाकर आप उसे देख सकते हैं तो मुवी की शुरू में ओम हमें अपनी कहानी सुनाता है कि कैसे एक टाइम पर वो स्नो क्वेन के लिए काम करता था वो लोग गरड़ा और काई नाम के दो बच्चों को पकरतर लाते हैं जिनके पास एक ऐसा मैजिकल मीरर था जो स्नो क्वेन को हरा सकता था रास्ते में ओम और गड़ा के भी दोस्ती हो जाती है और कुछ मुश्किलों का सामना करते वे वो लोग फाइनली स्नो क्वीन के कैसल तक पहुँच जाते हैं वहां ओम का मन बदल जाता है और वो गड़ा के साथ मिलकर स्नो क्वीन के शैतानी इरादों को फेल कर देते हैं और में एक सैक्रेड लेक गाव पर जाकर कसम खाता है कि आगे से वो कभी जूट नहीं बोलेगा और ऐसा करते ही लेक में उसकी परचाईच जिन्दा हो जाती है पता चलता है कि ओम ट्रॉल विलेज में अपनी दादी की साथ रहता है और विलेज की ही एक माई में माईनर का काम करता है एक दिन वो दादी के लिए कॉंसर्ट की टिकट्स लेने जाता है लेकिन पैसा कम होने के कारण वो लोग उसे भगा देते हैं फिर वो बैंक से कुछ पैसे उधार लेने जाता है लेकिन मैनेजर कहता है कि तुमारे घर की A.M.I. भी बाउंस हो चुकी है और अगर जल्दी ये वो पे नहीं की तो बैंक उसके घर पर कबजा कर लेगा। और मैं अपने दोस से उधार मांगने की सोचता है और तबी वो देखते हैं कि एक सोल्जर कुछ एनाउंसमेंट कर रहा है। पता चलता है कि प्रिंसिस मैरिवेल का स्वेंबर होने वाला है और किंग ने सभी नाइट से पैलेस में आने को बोला है। और भी अपने किसमत आज माने जाता है लेकिन सोल्जर्स उसे पकड़ कर बाहर फैंक देते हैं और बताते हैं कि बिना आर्मर के तुम अंदर नहीं जा सकते। यहीं वो एरोग नाम के दूसरे नाइट को देखता है जो अपने बहादुरी के लिए पूरे विलेज में फेमस है और ट्रोल्स को लगत यहीं प्रशाईक को देखता है कि इस कॉंटेस में सभी को मोका मिलना चाहिए और वो सब के सामने एरोग को चैलेंज करता है एरोग सोल्जर्स से उसे पकड़ कर लाने को बोलता है लेकिन ओम वहां से भागकर अपनी माईन में आ जाता है यहां उसका बोस उसे पताता है कि एरोग केंग का चोहेता नाइट है और उसकी इंसर्ट करने की वज़ा से तुम्हें फायर कर दिया गया है उदास ओम वापस अपने घर आता है और देखता है कि बैंक ने उसे नोटिस भेजा है कि कल तक उन्हें अपना घर खाली करना होगा तब ही वो मीरन में अपनी परचा और ऐसा करते ही प्रिंसेस के साथ साथ कैसल भी तुमारा हो जाएगा और मुसकी बातों को इग्नोर कर देता है लेकिन देखता है कि उसकी दादी कॉंसर्ट में जाने के लिए बहुत एकसाइटीड है वो उन्हें बातों मिल जाने की कोशिश करता है कि इस एज में आपको क कैसल से बाहर निकाल दिया और मुने थोड़ा चेयर करने के कोशिश करता है लेकिन तब ही दादी के हाथों वो नौटिस लग जाता है और वो पूछती है कि आकर ये सब क्या चल रहा है तब और मुने बताता है कि वैसे भी हमें इस घर के कोई जरूरत नहीं है क्योंकि जल कि उनकी मदद से उसे अपने लिए एक आर्मर तियार किया है अगले दिन वो स्वेंबर में जाता है जहां सोलजर्स भी इस नए नाइट को देखकर बहुत हैरान होते हैं और वो पूरे एटिटूट के साथ अंदर चला जाता है यह हम उसकी फ्रेंड गर्डा को देखते है चूँ उसके लेटर्स को पढ़कर उसे मिलने आई है और उसे लगता है कि शायद आम को उनके मदद की जरूरत है आगे का सिंध स्वेंबर का है जहां एरोग सबको अपनी बहादरी के किस्स सुना रहा है किंग यह सुनकर उसे वीनर गोशित करने लगता है लेकिन तब ही और वॉम उने रोक लेता है और कहता है कि मैं यहाँ एरोग को चलिंज करने आया हूँ तब और मुने अपनी चूटी कहानी सुनाता है कि कैसे वो स्नो क्वेन की गुफा में अकेले ही गया था जहां पहले तो बड़ी मुश्कित से उसने उसकी स्नो शिल्ड को तोड़ा जिससे उसे खोया हुआ ये ट्रॉल विलेज मिला और फिर उसने सब ट्रॉल को अनफ्रीज कर दिया एरोग को अभी भी ये सब जूट लगता है लेकिन किंग कहता है कि इसका फैसला तो पब्लिक ही करेगी और वो और्म से अपनी बात डिटेल में बताने को कहता है और मुने सनो क्वीन के साथ हुई लड़ाई के बारे में बताता है लेकिन वो ये नहीं जानता कि गर्ड़ा और उसके दोस्ट भी वहाँ पहुचे है किंग और बाकी लोग उसकी बात पर यकीन कर लेते हैं और तब ही और्म की नजर गर्ड़ा पर पड़ती है जो नराज होकर वहाँ से वापस जा रही है वो बाहर उससे बात करने जाता है लेकिन गर्ड़ा कहती है कि मैंने तुमारे जैसा सेल्फिश फ्रेंड कभी नहीं देखा और मैं तुमसे कोई दोस्ती नहीं रखना चाहती तब ही प्रिंसेज वहाँ आकर ओर्म को अपने साथ ले जाती है और वो चाकर भी गर्ड़ा को कुछ नहीं समझा पाता आगे वो अपनी दादी के साथ कैसल में आता है और पता चलता है कि किंग ही वो प्रिंस है जो उसकी दादी को बहुत प्यार करता था वो बात कर ही रहे थे कि तब ही स्नो क्वीन का विंड मोस्टर वहाँ आता है अब प्रिंसेज को उठा कर अपने साथ ले जाता है किंग और्म से पूछता है कि आखिर ये सब कैसे पोसिबल है क्योंकि स्नो क्वीन को तो तुमने मार डाला था और रॉम के पास इसका कोई जवाब नहीं होता किंग ये देखकर उदास हो जाता है और एनाउंस करता है कि अब प्रिंसिस की शादी उसी ट्रोल से होगी जो उसे स्नो क्वीन से बचा कर लाएगा एरोग और रॉम दोनों ही इस काम के लिए तयार हो जाते हैं और अपने अपने कुछ सोलजर्स लेकर निकल पड़ते हैं यहीं एक सीन में हम आइस मॉंस्टर्स को देखते हैं जो स्नो कैसल को दुबारा बना रहे हैं और उन्होंने स्नो क्वीन के मैजिक मिरर को भी फिर से जोल लिया है इधर ओम गर्डा को लैटर लिखने की सोचता है कि स्नो क्वीन कहीं से वापस आ गई है और उसे गर्डा के मैजिक मिरर को यूज करने का तरीका पूछना है जो काफी टाइम से ओम के ही पास रखा था लेकिन फिर कुछ सोच कर वो उस लैटर को फार देता है यहीं हम ओम के परच्छाई को देखते हैं जो स्नो क्वीन के मैजिक मिरर से उसे देख रहा था और पता चलता है कि ये सारा प्लैन उसी ने बनाया है वो जानता है कि स्नो क्वीन को गर्डा के मिरर नहीं हरा है था और इसलिए वो विंड मोस्टर को उसे चुराने भेजता है और्म भी जल्दी ही वापस घर आता है लेकिन देखता है कि मिरर को किसी ने चुरा लिया है और वो गड़ा को एक बार फिर लेटर लिखता है कि मैं ब्लैक हील पर तुम से मिलना चाहता हूँ यहीं हम देखते हैं कि घरड़ा का मिरर और प्रिंसेस दोनों स्नो कैसल में ही है और स्नो क्वीन के मिरर से ओंपर नज़र रखी जा रही है उधर और में एक बड़ की मद़से वो लेटर घरड़ा तक बेजता है और सोचता है कि अब बस मुझे एरोग को ढिकाने लगाना होगा वो खाय लोकर एरोग से मिलने का नाटक करता है और कहता है कि मैं अब इस काम को नहीं कर सकता लेकिन तुमें एक शोटकर से स्नो कैसल तक पहुचा सकता हूँ वो एरोग से खुद पर भरोसा करने को कहता है और एरोग भी बीना कुछ सोचे समझे उसकी बात मान जाता है इदर गरड़ा और उसके साथियों को वो लेटर मिलता है और वो ओंग के मदद करने निकल पड़ते हैं लेकिन वो नहीं जानते कि ये सब तो उस पर छाई की चाल है जो उनके स्नो पैलेस में आने का वेट कर रहा है आगे हम वो ओंग को देखते हैं जो एरोग से अपना मैफ वापस चुरा लेता है और गरड़ा और उसके दोस्तों से मिलने निकल पड़ता है एरोग को भी जल्दी ही उसकी चाल का पता चल जाता है और वो देखता है कि ओर्म तो अपने सोल्जर्स को भी छोड़ गया है वो उन्हें भी अपने साथ चलने को बोलता है और जल्दी ही वो ब्लैक हिल्स के करीब पहुँच जाते हैं गड़ा और उसके दोस्तों को लगता है कि ये शायद ओर्म का ही ग्रूप है और वो अपने शिप को इनी के ओर ले जाते हैं वहाँ वो उन्हें अपने शिप पर लोड करते हैं जहां एरोग गड़ा को बताता है कि ओर्म तो एक नंबर का धोके बाज है और उसने जूर बोलकर मेरी शादी भी तुरवा दी ताकि वो ट्रोल्स विलेज का किंग बन सके यहीं ब्लैक हील पर हम ओर्म को देखते हैं जो गड़ा के आने का वेट कर रहा था लेकिन तब ही वो देखता है कि गड़ा तो एगोर उसके सात्यों के साथ वहां से जा रही है उसे यह देखकर बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि वैसे भी मुझे किसी की जरूरत नहीं है और मैं स्नो क्मीन को अकेला ही हरा लूँगा तब ही उसे अपनी परच्छाई की आवाज आती है जो कहता है कि हमें उनके शिप को रोक नहीं होगा वरना है रोक प्रिंसेस को तुमसे पहले डून लेगा और तुम और तुमारी दादी कभी उस कैसल में नहीं रह पाओगे वो उसे खुद को यहां से बाहर निकालने को बोलता है और ओम भी बीना कुछ सोच समझे उसकी बात मान जाता है जल्दे ही वो साया रियल दुनिया में आ जाता है और ओम पूछता है कि तुमें स्नो क्वीन जैसी छड़ी कहां से मिली है इस पर दूसरा ओम कहता है कि स्नो क्वीन का खेल तो कब का खतम हो चुका है और तुम मुझे स्नो किंग बुला सकते हो फिर वो अपने पावर से समझे को फ्रीज करने लगता है और रोम देखता है कि गड़ा और उसके दोस मुसीबत में है वो स्नो किंग को रोकने के कोशिश करता है लेकिन देखता है कि स्नोकिंग ने शिप को रोकने के लिए अपने विंड मोस्टर को बेजा है विंड मोस्टर सामने बनी एक लहर को फ्रीज कर देता है लेकिन वो लोग एरोग के कैनन यूज करके बच निकलते हैं इधर रॉम एक बार फिर स्नोकिंग को रोकने आता है लेकिन देखता है कि उस पर किये हर वार का असर उसी पर हो रहा है स्नोकिंग उससे कहता है कि मुझे हराना तुमारे बस के बाहर की बात है और वैसे भी तुमारे दोस्तों को मैं तुमारे खिलाफ कर चुका हूँ और रव वो तुम पर कभी यकीन नहीं करेंगे ओर्म कहता है कि तुम तो मेरी बस एक परचाई की तरह हो और तब स्नो किंग उसे बताता है कि वो तो मेरे रियल वर्ल्ड में आने से पहले की बात है और परचाई तो अब तुम बनने वाले हो क्योंकि तुमारा शेरीर दीरे-दीरे गायब हो रहा है ओर्म भी ये बात नोटीस करता है और तब ही वो देखता है कि स्नो किंग वहां से भागने की कोशिश कर रहा है वो भी विंड मोस्टर के अंदर उसके पीछा करने लगता है लेकिन स्नो किंग बीच में ही उसे नीचे गिरा देता है इदर गर्डा और उसके दोस्ट भी शिप से आगे बढ़ते हैं और जल्दी स्नो कैसर तक पहुँच जाते हैं उदर रॉम अपने केप का यूज़ करता है और उसे एक पेराशूट में बदल कर गर्डा और उसके दोस्टों तक पहुच जाता है लेकिन देखता है कि वो उन लोगों को नज़र नहीं आ रहा है तब इसनो किंग के मोस्टर उन पर अटैक कर देते हैं और गर्डा और उसके दोस्ट भी उनका मुकाबला करने लगते हैं और्म उनके मदद करने की कोशिश करता है लेकिन गयब होने के कारण ऐसा नहीं कर पाता और एक के करके उसके दोस फ्रीज होने लगते हैं। एरोगमो का देखकर कैसल के अंदर जाता है और अपनी रूबी की मदद से प्रिंसेस को वापस अन्फ्रीज कर देता है। और्म देखता है कि एक मौनस्टर उन्हें फ्रीज करने आ रहा है लेकिन वो चा कर भी उन्हें नहीं बचा पाता और तब एक गरड़ा वहां कर उस मौनस्टर को नश्ट कर देती है। क्योंकि तरह freeze हो जाती है और्म गुस्से में स्नो किंग पर अटेक करने की सोचता है लेकिन वो अपनी स्टीक के पावर से उसे magic mirror में कैद कर देता है और कहता है कि अपसे यही तुम्हारा नया घर है आगे वो बताता है कि मैं तुम्हारे दोस्तों को एक ice prison में डालने वाला हूँ जहां यह अपनी आने वाली सारी life गुजारेंगे और यह सुनकर और उम को बहुत दुख होता है कि यह मैंने क्या कर दिया वहां वो अपनी दादी का सुनाय एक गाना गाने लगता है और तब ही उसे बच्पन की वो बात याद आती है जब उसने घर का एक शीशा तोर दिया था वो अपनी दादी से जूट बोलने वाला था लेकिन दादी ने उसे समझाया कि सच बोलने से बड़े-बड़ी problems भी solve हो जाती है और भी समझ जाता है कि स्नौकिंग उसके जूट से पैदा हुआ है और वो जरूरत से जादा selfish हो गया था इसलिए उसने अपने दोस्तों की भी कदर नहीं की ये सोचकर उसे खुद पर बहुत गुस्सा आता है और वो confess करता है कि मैं सच में बहुत बड़ा जूटा हूँ reality accept करते ही वो mirror तोड़ कर बाहर आ जाता है और स्नौकिंग को ये देखकर बहुत हरानी होती है फिर और make-ay करके अपने दोस्तों को सच बताता है और देखता है कि इससे वो unfreeze हो रहे है स्नौकिंग उसे ऐसा करने से रोकने आता है लेकिन तब तक उसके काफी सारे दोस्त आजाद हो चुके थे और वो उल्टा स्नौकिंग को ये उस mirror में कैद कर देता है जिससे उसका सारा स्वेल तूट जाता है और रॉम की बाकी दोस्त भी आजाद हो जाते है स्नौकिंग भी दीरे दीरे वापस परचाई में बदलने लगता है जिससे उम का reflection नॉर्मल हो जाता है और तबी वो देखता है कि गरड़ा और बाकी लोग उसे में उसी के ओर बढ़ रहे हैं आगे का सीन कैसलता है जहां सब को पता चल जाता है कि ओम पहले स्नोक में के साथ काम करता था और रॉम भी उनकी हर punishment को accept कर लेता है तब किंग अपने लोगों को इशारा करता है और रॉम देखता है कि किंडम में उसके नाम का एक statue बनाया गया है गिंग उसे बताता है कि सच बोलकर तुमने बहुत बहादिरी का काम किया है क्योंकि लाइफ में perfect तो कोई भी नहीं होता और राजम तुमें भी town का एक hero announce करते है एरोग भी उससे handshake करने आता है और रॉम के दोस्ट भी ये देखकर बहुत कुश होते है आगे हम देखते हैं कि किंग ओर्म की दादी को propose करता है और कहता है कि finally मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ बैंक मेनेजर भी ओर्म के loan को clear कर देता है और कहता है कि अब तुमें घर से कोई नहीं निकालेगा end scene में ओर्म गर्डा से माफी मांगता है कि आगे से वो ऐसी गर्डी कभी नहीं करेगा और कर्डा भी उसे माफ कर देती है और इसी के साथ हमारी ये मूवी भी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आप कोई मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें like and subscribe करना ना भूले Thank you